Hello everyone, my name is Bhaskar and welcome to my YouTube channel Technical Civil Engineering So friends, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहा है house plan So friends, आज हम house plan में लगभाग 30 into 40 यानि कि 1200 square feet की बात करेंगे यह आपका area है, यह आपका plot का area है, हमें क्या करना है कि house plan को design करना है यानि कि यह इसका width portion है, यह इसका width portion है और इसका length portion है यानि कि 30 feet width और 40 feet जो है इसकी length है, यानि कि यह आपका FPS system के base पर बनाया गया foot point system पर, आप इसको MKS system में भी design कर सकते हैं, यह आपके उपर निभर करता है So friends, अगर आपको video अच्छा लगी तो please like कीजे, अपने friends को share कीजे और जो friends नई जुड़े हैं technical civil engineering channel से, प्लीज जो है channel को subscribe करके, जो है bell icon प्रस करना न भूलें So friends, इसमें हमने क्या किया कि, हमने 1200 square feet के इस area को हमने क्या कि, four part में categorize किया है, पहला part हमने इतना रखा है, उसके बाद यह जो portion है, यह second part में रखा है और यह third part में और यह fourth part में इसको categorize किया है So friends, हमने इसमें design क्या रहना है, हमने इसमें इसकी सुरुवात कहां से की, starting portion हमारा gate हमने इधर से रखा यहां से आप entrance करेंगे, यहां कि इस house के अंदर, तो entrance के लिए हमने इसमें gate रखा है और जो भी आपको outer यह, आपकी क्या है friends, यह आपकी outer wall है Outer wall को आप क्या कर सकते हैं, आप one and half, यानि कि dead brick wall से आप इसको बना सकते हैं जिसमें आप इंग्लिस bond से अगर आप बनाना चाहें, brick work करना चाहें, तो आप कर सकते हैं आप फ्लेमिस bond से करना चाहें, तो आप कर सकते हैं, अगर इंग्लिस bond से करते हैं तो आपकी exchange जो है, as compare जो है आपकी फ्लेमिस bond, exchange जो है यादा आती है so friends इसमां हमने क्या किया कि हमने जो है इसका जो entrance gate से अंदर जैसे हम entrance करते हैं तो हमने क्या किया कि 8 feet 7 inch length का हमने क्या length रखी रूम की और 6 feet 4 inch जो हमने इसकी वीरत रखी यानि कि यहाँ पर हमने एक two wheeler parking के लिए जो भी आप necessary जो है आप जो भी अगर कुछ आपको use करना है portion का तो उसके लिए जो हमने एक portion छोड़ दिया आप two wheeler भी खड़ा कर सकते हैं यहाँ तो two wheeler के आप parking कर सकते हैं और left और right और हमने क्या किया कि एक एक जो है bedroom जो है आपक seven inch है उसके बाद जो हमने रखा है आपका drawing room और waiting room यहाँ पर आप अपना sofa set कर सकते हैं यहाँ पर आपका drawing room या waiting room जो है आपका guest room भी कह लीजिए आप friends इसमें यह जो आपका design आपका बनाया गया है या जो आपका house plan बनाया गया यह वास्तु सास्त के अनुसार जो है नहीं बनाया गया है friend तो जैसे क्या होता है कि पूरा पच्ची मुत्तर दक्षण हमारी चार दिसाएं होती है और उन 4 दिसाओं के बीच में इस तरीके से जो है corner पर हमारी जो है उप दिसाइं जो है चलती है अगर मैं आप से कहूँ कि यह मेरा east portion है, यह मेरा west portion है, यह मेरा south portion है और यह जो है मेरा north portion है यहाँ आपका कहलाता है जो है नैरत्तिकon यहां जो है वास्तूर शास्तर के अनुसा है और south और east के बीच में जो आपका angle बनेगा यहाँ आपका आगने कोट या जो है अगनी कोट कहिँ इस तरीके से बनता है और जो आपका इस्ट और जो नॉर्थ के बीच में जो एंगल बनेगा यह वाला यह अगर इस्ट है यह आपका जो है नॉर्थ है इसके बीच में जो एंगल बनेगा इस्ट और किसके बीच में इस्ट और नॉर्थ के बीच में जो आपका एंगल बनेगा यहां कहलाएगा ईसान कोण और यह आपका North है यह आपका West है तो North और West के बीच में जो आपका एंगल बनेगा यहां आपका कहलाएगा वाइब भी कोण यहां कहलाता है फ्रेंड्स वास्तू सास्त्र के अनुसार पर हम यहाँ पर वास्तु सास्त के अनुसार बात नहीं करेंगे अगर आपको वास्तु से related जो है कोई knowledge चे या वास्तु से related आपको वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज जो है आप एस्टो तेज नाम से आपका वीडियो यूट्यूब चैनल है उसके बाद जब हम drawing room या waiting room के बाद left portion की बात करते हैं तो हमने इसमें क्या किया है कि staircase प्रोवाइट किया गया है ताकि आप कल के दिन double story, triple story अगर आपको बनाना हो तो आपके लिए staircase प्रोवाइट किया गया है इसमें इसकी जो length रखी गई है यह जो है 6 feet, sorry 9 feet 8 inch इसकी length रखी गई है staircase की और जो इसकी विर्थ रखी गई है 6 feet 10 inch जो है इसकी length रखी गई है और आपका 19 feet 6 inch का ये है आपका इसकी विर्थ drawing room की और 10 feet 3 inch जो है इसकी विर्थ है और 19 feet 6 inch जो है इसकी विर्थ रखी गई है विर्थ या length आप देख लिए यह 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 length portion हो गया drawing room के लिए यह इसका विर्थ portion हो गया उसके बार हम जब आगे जाते हैं तो यहाँ पर जो है कुछ खुला इस्तान यहीं की passage रखा गिया है लभग 7 feet 4 inch विर्थ का और इसके right side जो है आपका kitchen रखा गिया है 10 feet विर्थ का और 10 feet जो है इस तरीगे से और 7 feet 1 inch जो है आपकी length of portion जो आपकी 40 feet वाली है उसके हिसाब से 7 feet 1 inch जो है यह रखा गिया है उसके बाद passage के अगर जो है left side बात करें friends तो यहाँ पर toilet प्लस bathroom एक तो attached है दोनों जो है toilet बात्रूम जो है combined है यहाँ और उसी के बगल में आपका क्या है बाता क्या है यहाँ बात कर सकते हैं है जीके इस तरीखेसे 4े प्लान बनाया ग्यां कै़ा है four corners पर four bedroom जह सोखेगे friends ऐसा नहीं है कि आप अलग तरीके से डिजाइन निकर सकते हैं आप भी यह आपकी thinking के ओपन निभर करता है कि आप किस तरीके से डिजाइन कर सकते हैं क्योंकि हमारे पाँ जो required area है यह आपका 1200 square feet का है अब यह हमारे उपर है कि हम जो है किस तरीके से जो है इसे डिजाइन करें हमें जो है bedroom किस corners पर चीए हमें जो है kitchen किस direction में चीए हमें staircase किस direction में चीए तो generally जो आपके kitchen से हो गई जो kitchen हो गया अगर वास्तिवास्त के बाद बात करें तो kitchen, study room, temple और जो आपके bathroom होते हैं यह आपके east portion में होते हैं जिस side आपका entrance यह निकी door भी प्रोवाइड गया था है यह निकी door से हो गई आपके study room हो गया, temple हो गया, bathroom हो गया सब east direction में जो है सो किया जाते हैं और जो आपके west portion में आते हैं आपके stairs होगी, toilet होगी है वहाँ आपके west portion में आते हैं तो इस तरीके से वास्तु सास्त में बात की जाते हैं लेकिन हमां यहाँ का वास्तु सास्त को ध्यान में रखते हुए यह design इस तरीके से बनाया गया है तो इसमें friends यह क्या है यह आपके outer wall हैं जो black color में दिखाए गया है यह outer wall है आप जो है one and half brick wall में इसे design कर सकते हैं उसके बार friends क्या है कि यह जो इस तरीके से जो अंदर जो interior walls दिखाई गी हैं इन्हें जो है आप जैसे आपकी toilet है toilet plus bathroom है kitchen की जो walls हैं इनको जो है half brick wall यानि कि जो है आप इनको जो है structure bond के area जो है यानि कि 10 cm thickness की यानि कि half brick wall से जो है design कर सकते हैं और इनमें आप क्या है कि फ्रेंट्स number of columns जो provide किये गए हैं आपके one column two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, 13 एक यहां पर भी provide कर सकते हैं 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 इसमें जो है हमने 19 column जो है provide के गए हैं आप 20 column भी provide कर सकते हैं यहां पर लगबग 18 से 20 column जो है आपके बाद स्क्वेर फिट का अगर आप जो है फोर भी एचके का यानि कि फोर बेड्रूम, वान हॉल, वान किचन का जो है आप design बनाना चाह रहे हैं या house plan बनाना चाह रहे हैं तो आप इतने columns रखिए फ्रेंट्स, जो number of columns हैं यह आपके जो है किस तरीके से आपका जो budget है उस पे निभर करता है कि आपका budget जो है कितना है क्योंकि आपको पता है कि जो आपका construction material है, जो आपका reinforcement है वहाँ आपका present में कितना चल रहा है, आपको उसके उपर निभर करेगा तो अगर आप 18-20 column प्रोवाइट करते हैं तो लगबग आपका building cost रहेगा फ्रेंट्स, वहाँ आपका 18-20 lakh जो है रहेगा, 18-20 lakh के बीच में जो है रहेगा, अब फ्रेंट्स, आपको करना कि यह आपकी drawing बनाई गई है अब आपने क्या करना इसको फिल्ड पर बनाना है, यह तो आपकी drawing seat पर बनाना है, यह आपका A4 seat पर बनाया है भी मैंने, लेकिन आपने क्या करना इसको फिल्ड पर execute करना है, फिल्ड पर show करना है, तो फ्रेंट्स जैसे आपका यह square है, यहनिका आपका आपका क्या है rectangle category है, इनका यूज करके आपने गाने है, आपने फिल्ड पर क्या करना है कि यहां पर आपने एक खूटी जो है एक यानि की पैग खूटी जो है आपने गाड़ देनी है उसके बाद क्या करना है उसको जो है एक सिरा उसमें आपने तागा यानि की थ्रेट का इधर की और खीचना है एक तागा जो है इधर की और खीच करना होता है कि side पे जब आप कॉलम की layout करते हैं तो आपने जब centring और eccentric कर ली तो आपने बुर्जी पिलर बनाने होते हैं बुर्जी पिलर क्या होते हैं ऐसे corners पर या इस तरीके से आपने इधर corners पर जहां जहांगे आपके column बनने वाले होते हैं, वहाँ पर आपको क्या होता कि बुर्जी पिलर बनाने होते हैं बुर्जी पिलर बनाने से क्या सहुलियत होगी आपको friends आप centring और eccentricity होती है उसको आप check कर सकते हैं किस तरीके से आपकी centring रहेगी किस तरीके से आपकी eccentric रहेगी उतके इन देता रहेगी उन दोनों को check कर सकते हैं और उसके लिए जो है आप isolated column footing का यूज कर सकते हैं अब अगर आपकी जो है normal याणि की जो ordinary buildings हैं याणि की zero से जो है seven stories buildings हैं जो हमारी residential building होती है तो उनके लिए आप isolated column footing का यूज कर सकते हैं isolated footing में होता है क्या है friend कि isolated footing पर आपका केवल एक ही column only one column कि क्या होगा stable रहेगा यानि कि केवल एक ही column को जो है वह support करता है isolated footing केवल एक column को जो है support करता है तो यह आपके ओगए निवर करता है कि आप जब पेड फुटिंग है यानि कि जो आपकी अगर मैं कहूं कि बहु मंजले भवन है तो उनके लिए आपको जो है राफ्ट फाउंडेशन या जो है पाइल फाउंडेशन आपको अपनाना होता है सो फ्रेंट्स यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह आपकी जो यह जो लाइट कलर में जो आपकी यह पैन यूज की गई है highlighter यूज यूज किया गया है light color में यहाँ आपका क्या है? Transferition है अब आपने क्या करना है कि एक ventilation आपका यहाँ पर इस पोर्षण में आपको ventilation प्रोवाइट करना है जिससे आपका क्या हो कि हवागा आवागूमन हो सकते यहाँ पर आप जो है विंडो प्रोवाइट कर सकते हैं इस तरीके से आपको वेंटिलेशन होगा और जो भी यह ब्लैक पॉर्शन दिख रहा है ब्लैक स्केच पैन का यूज किया गया है यह आपकी क्या वाल्स हैं इस पॉर्शन में आपकी आउटर वाल्स आगी और जो इनके जो आपके साइज लिखे गए हैं यह डाइमेंशन जो भी इनके अंदर लिखी गई है लेंथ और विर्थ यह जो है इसमें सोकी गई है प्लीज जो है आप इने देखिए और यहाँ आपका जो है फोर बेड्रूम वन हॉल और वन किच्छन के लिए है आप जो है बहा जो इस प्लान से रिलेटेड इस लेक्चर में जो है इतनी बात करींगे अगर आपको प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीज़े अपने फ्रेंड्स को जो है शेयर कीज़े और जो नए चैनल के साथ जो जो है प्लीज सब्सक्राइब करके जो है बेल आइगन को प्रसका ना न भूलें थैंक्यू फॉर वाचिंग